दोस्तों, ये है Wanbo T2 Max full glass lens projector. देखते रहिए। चलिए इसकी क्विक अनबॉक्सिंग कर लेते हैं। की स्पेसिफिकेशंस यहाँ पर मेंशन किया हुआ है। ये Auto Focus फीचर के साथ में आता है। इसमें दो स्पीकर्स है थ्री वॉट के, फुल एच डी रेजोल्यूशन और लो नॉइज़। तो बॉक्स के अंदर आपको कुछ बुकलेट्स मिलने वाला है, प्लस वारंटी कार्ड दिया हुआ है। और ये है projector. ये काफ़ी कॉम्पैक्ट सा projector है। नीचे रबर पैडिंग दिया हुआ है, प्लस यहाँ पर अगर आपको इसे ट्राइपॉड पर रखना है तो वो ऑप्शन भी दिया हुआ है। इसके अलावा बॉक्स में ये कुछ स्टिकर्स दिया हुआ है। ये है पावर अडेप्टर, ये है पावर कॉर्ड और ये रिमोट भी बॉक्स के अंदर दिया हुआ है। काफ़ी इंटरेस्टिंग दिखने वाला स्मार्ट रिमोट है, वाइट कलर का है, प्लस जो projector है इसका कलर भी वाइट है। ये जो रिमोट है इसके लिए बॉक्स में सेल नहीं दिया हुआ है और ये इस प्रकार के कीज़ के साथ में आता है। इसमें आपको ट्रिपल ए बैटरीज यूज़ करना है दो। ये जो T2 Max नया वेरिएंट है ये ज़्यादा स्मार्ट है, ये Auto Focus फीचर के साथ में आता है, जो कि T2 Max का जो पुराना वेरिएंट है उसमें ये फीचर नहीं है। तो ये है Wanbo T2 Max। काफ़ी बढ़िया बिल्ड और फिनिशिंग है, काफ़ी कॉम्पैक्ट भी है। और यहाँ पर रियर साइड पर ये कनेक्टिविटी ऑप्शंस अवेलेबल है। डीसी इन है, एक यूएसबी पोर्ट दिया हुआ है। अगर आपके पास पेन ड्राइव है जिसमें गाने हैं या फिर कुछ मूवीज़ है तो उसे यहाँ पर आप डाल सकते हैं, प्ले कर सकते हैं। एच डी एम आई पोर्ट दिया हुआ है, आप एक्सटर्नल डोंगल्स कनेक्ट कर सकते हैं जैसे कि अमेजॉन फायर टीवी स्टिक, और इसे और भी स्मार्ट बना सकते हैं। और यहाँ पर ऑडियो जैक दिया हुआ है। इस projector के ऊपर यहाँ पर ये एक बटन दिया हुआ है, इससे भी आप जो नेविगेशन है वो कर पाएंगे। तो ये देखिए, ये जो projector है इसका setup मैंने कर दिया है और यहाँ पर ये प्रोजेक्शन कर रहा है वॉल पर। अब फ़िलहाल यहाँ पर जो रूम लाइट है ये ऑन है और अगर मैं रूम लाइट को ऑफ़ करूँ तो ये देखिए ऐसा है। क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। इनफैक्ट जितने भी ये प्रोजेक्टर्स होते हैं इन्हें आपको अंधेरे में ही यूज़ करना है। ये जो इमेजेस आप देख रहे हैं वॉल पर, ये एक तरह से स्क्रीन सेवर है। रिमोट यूज़ करके मैंने उसे डिसेबल कर दिया है। ये है इसका डिफ़ॉल्ट इंटरफेस। अब बहुत सारे जो प्रोजेक्टर्स होते हैं वो इस प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम के साथ में नहीं आते हैं, एक तरह से एकदम बेसिक होते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको सब कुछ मिलता है। इसमें यूट्यूब है, Spotify, Facebook, Netflix, Prime Videos और भी बहुत सारी चीज़ें हैं। तो ये एक तरह से टोटली पैक्ड पैकेज है और इसका रेजोल्यूशन फुल एच डी है, 450 ANSI lumens brightness के साथ में आता है, HDR10 सपोर्ट के साथ में आता है। इसमें वन जी बी रैम है, एंड्रॉयड 9 ऑपरेटिंग सिस्टम रन कर रहा है आउट ऑफ द बॉक्स. मैं अगर यहाँ पर सेटिंग में जाऊँ तो यहाँ पर आपको सारा डिटेल्स मिल जाएगा। ये देखिए, तो मैंने इसे वाईफाई पे कनेक्ट किया हुआ है। ये 2.4 गीगाहर्ट्ज़ वाईफाई सपोर्ट के साथ में आता है। ये है projector के बारे में जानकारी, एंड्रॉयड वर्जन 9, ये है सीपीयू, मेमोरी, स्टोरेज। तो बहुत सारे जो सेटिंग्स के ऑप्शंस है वो यहाँ से आप कर पाएंगे, खास करके जो projector का सेटिंग है ये देखिए, यहाँ पर आपको किस प्रकार का प्रोजेक्शन करना है उसके बारे में जानकारी दिया हुआ है, फ्रंट, डेस्कटॉप वगैरह वगैरह। जूम सेटिंग्स आप कर सकते हैं और भी बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ऑटोमेटिकली ये जो projector है स्क्रीन को, स्क्रीन का जो एस्पेक्ट रेशियो है उसे प्रॉपरली सेट करता है, तो आपको बेसिकली कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। और अगर आप projector को मूव करेंगे तो ऑटोमेटिकली उसके बाद भी ये अपने आप को एडजस्ट करने वाला है। चलिए यूट्यूब का कुछ वीडियो प्ले करते हैं। ये जो projector है ये थोड़ा सा आवाज़ करता है क्योंकि इसमें जो फ़ैन दिया हुआ है वो। और ये देखिए यहाँ पर मैं मेरा ही वीडियो प्ले कर रहा हूँ यूट्यूब पर। साउंड क्वालिटी भी चेक करते हैं।
ये एक बहुत ही यूनिक प्रोडक्ट है। ये एक प्रिंटर है, ये एक टैटू प्रिंटर है, देखते रहिए। तो ये है प्रिंकर टेम्पररी टैटू
तो इसकी जो साउंड क्वालिटी है बहुत ही बढ़िया है और काफ़ी लाउड भी है।
पैकिंग में आता है और इसे सीईएस इनोवेशन अवार्ड मिला हुआ है 2022 का।
ये देखिए,
बॉक्स के अंदर प्रोडक्ट को इस।
तो साउंड क्वालिटी से मैं काफ़ी इंप्रेस्ड हूँ, काफ़ी बढ़िया है। और बेस्ट चीज़ ये है कि इस projector में आपको नेटफ्लिक्स का एक्सेस भी मिलता है। लाइट को मैंने ऑन कर दिया है, यहाँ से आपको आइडिया मिल जाएगा कि अगर आप लाइटिंग कंडीशन में इसे देख रहे हैं तो ऐसा आउटपुट आपको मिलने वाला है। ये ट्रिपल फैंस के साथ में आता है, इसमें डुअल हीट सिंक्स दिया हुआ है। काफ़ी देर तक आप इस projector को यूज़ कर पाएंगे। ऑल ग्लास लेंस है, क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है। इसका जो प्रोजेक्शन डिस्टेंस है ये है तकरीबन 15 फीट्स तक, और जो लैंप का लाइफ है वो है 20,000 आवर्स। इस प्रोडक्ट का प्राइसिंग है 19,990 रुपीज़। लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।